Good morning dear all students, सभी बच्चों का स्वागत है। आज हम बात करेंगे शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली द्वारा प्रकाशित worksheet संख्या तेरह, worksheet नंबर थर्टीन। यह worksheet सामाजिक विज्ञान विषय की worksheet है, जो सामाजिक विज्ञान की राजनीति विज्ञान पुस्तक से ली गई है। यह worksheet कक्षा सात के विद्यार्थियों के लिए है। यह worksheet नौ ग्यारह दो हज़ार बीस की है। यहाँ पे विद्यार्थी अपना नाम लिखेंगे, यहाँ पे विद्यार्थी अपने कक्षा अध्यापक का नाम लिखेंगे। आज की हमारी worksheet का टॉपिक है समानता, इक्वलिटी। प्यारे बच्चों, अब हम देखते हैं, worksheet को पढ़ना स्टार्ट करते हैं। इस तरह की तस्वीर देखते ही आपके मन में सबसे पहले क्या विचार आता है? ये जो पहली तस्वीर दिखाई गई है, आप देखिए, यह जो तस्वीर दिखाई गई है इसमें चार लेडीज़ हैं। ये चार लेडीज़ अपनी फिंगर दिखा रही है, इनकी फिंगर पे इंक लगी हुई है। इसका मतलब है इन चारों लेडीज़ ने अपने वोट का प्रयोग किया है, इन्होंने अपना वोट डाला है, वोट कास्ट किया है। दूसरी जो तस्वीर है उसमें आप देखेंगे यह वोट डालने के लिए लाइन लगी हुई है, लेडीज जेंट्स लाइन में लगे हुए हैं, ये सब अभी अपना वोट डालने जा रहे हैं। तीसरा जो तस्वीर है, जो तीसरी, उसमें देखेंगे एक ये मतदाता पहचान पत्र दिया गया है जो भारतीय निर्वाचन आयोग द्वारा दिया जाता है। चौथे चित्र में आप देखेंगे ये ईवीएम मशीन दी गई है और ये ईवीएम मशीन जिसके द्वारा वर्तमान में वोटिंग होती है। अब हम पढ़ना स्टार्ट करते हैं। भारत जैसे भारत जैसे एक लोकतांत्रिक देश में सब वयस्कों को मत देने का अधिकार है। लोकतंत्र मतलब जहाँ पे लोकतंत्र है भारत में, तो भारत जैसे एक लोकतांत्रिक देश में सब वयस्कों को मत देने का अधिकार है। वयस्क मतलब जो 18 वर्ष से अधिक आयु के व्यक्ति हैं, 18 वर्ष या उससे अधिक आयु के व्यक्ति को वयस्क कहा जाता है, चाहे उनका धर्म कोई भी हो, शिक्षा का स्तर या जाति कुछ भी हो, चाहे वे गरीब हो या अमीर हो। इसे सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार कहा जाता है। तो सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार किसे कहते हैं? 18 वर्ष या उससे अधिक के व्यक्ति जिसे वोट डालने का अधिकार प्राप्त है, इसे सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार कहा जाता है। सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार का विचार समानता के विचार पर आधारित है, क्योंकि यह घोषित करता है कि देश का हर वयस्क, चाहे वो स्त्री हो चाहे पुरुष हो, चाहे उसका आर्थिक स्तर या जाति कुछ भी क्यों न हो, उन सभी को वोट देने का हक है, वो वोट के हकदार हैं।
बहुत से लोग हैं जो भारतीय लोकतंत्र में रहते हैं जिन्हें मताधिकार प्राप्त है। मताधिकार मतलब मत देने का अधिकार प्राप्त है, लेकिन जिनका दैनिक जीवन और कार्य करने की स्थितियां समानता से बहुत दूर हैं। तो हम कह सकते हैं कि राजनीतिक रूप से सभी समान हैं, लेकिन सामाजिक रूप से असमानता कई क्षेत्रों में मौजूद है। राजनीतिक रूप से क्योंकि वोट डालने का जो हमारा अधिकार है वो एक हमारा राजनीतिक अधिकार है। अक्सर कुछ लोगों के साथ असमानता का व्यवहार बस इस कारण होता है कि उनका जन्म किस जाति, लिंग या धर्म में हुआ है और वे उच्च वर्ग के हैं या मध्यम वर्ग के या निम्न वर्ग के। हमारे समाज में आप लोगों ने देखा होगा ऊंच नीच की जाती है, तो लेकिन वोट देने, वोट डालने का जो अधिकार है वो सभी लोगों को है। ये जाति धर्म के नाम पे जो समाज में निम्न वर्ग उच्च वर्ग हैं, ये भेदभाव अवश्य पाया जाता है। आप देखिए सामाजिक असमानता को दिखाया गया इस फिगर के द्वारा। विभिन्न जाति, विभिन्न धर्म, लिंग, कोई स्त्री है कोई पुरुष है, आर्थिक स्थिति, कोई अमीर है कोई गरीब है, उसके आधार पर। जब लोगों के साथ जब लोगों के साथ असमानता का व्यवहार होता है तो उनकी गरिमा को ठेस पहुंचती है। हर कोई समान सम्मान और गरिमा का हकदार है। जब लोगों के साथ असमानता का व्यवहार होता है, ऊंच नीच की जाती है जाति के आधार पे, धर्म के आधार पे, तो उनको उनके स्वाभिमान को ठेस पहुंचती है और प्रत्येक व्यक्ति ये चाहता है कि मुझे सम्मान मिले। आप यहाँ पे चित्र देखेंगे बच्चों, आप लोग देखिए दीवार जो फिल्म है अमिताभ बच्चन की फिल्म 1975 में आई थी, उसका ये सीन दिया गया है। ये छोटा सा बच्चा विजय जिसका नाम रहता है, आपको याद होगा, अमिताभ बच्चन है। यहाँ पे दिखाया गया है 1975 में बनी दीवार फिल्म में जूते पॉलिश करने वाला एक लड़का उसके काम की फेंक कर दिए गए पैसों को उठाने से इनकार कर देता है। वह मानता है कि उसके काम की भी गरिमा है और उसे उसका भुगतान आदर के साथ किया जाना चाहिए। ये पिक्चर आप बहुत से बच्चों ने देखी होगी कि यह लड़का अमिताभ बच्चन है जो इस पिक्चर में निभाया है किरदार अमिताभ ने विजय का, बूट पॉलिश करता है और जब कोई पैसे फेंकता है तो ये कहता है कि मैं पैसे फेंके हुए पैसे नहीं उठाता हूँ, मुझे मेरे हाथ में पैसे दीजिए। तो पहले चित्र में आप देखिए बूट पॉलिश करा रहा है ये व्यक्ति, दूसरे फिगर में तस्वीर में देखेंगे तो यह इसके हाथ में पैसे दे रहा है। अब देखिए यहाँ कुछ शब्द हैं। वयस्क, वयस्क का मतलब होता है 18 वर्ष या उससे अधिक आयु का व्यक्ति वयस्क कहलाता है। समानता तो बराबर होने की अवस्था, विशेषतः स्थिति, अधिकार और अवसरों में, उसे हम समानता कहते हैं। गरिमा, गरिमा इसका अर्थ या तात्पर्य अपने आप को और दूसरे व्यक्ति को सम्मान योग्य समझने से है। लोकतंत्र एक सरकार जिसमें लोगों में सर्वोच्च शक्ति निहित होती है और उनके द्वारा प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से प्रतिनिधित्व की एक प्रणाली के माध्यम से अभ्यास किया जाता है, जिसमें आमतौर पर समय-समय पर होने वाले स्वतंत्र चुनाव भी शामिल होते हैं। हम इस worksheet के आधार पे अब कुछ प्रश्नों को करेंगे। पहला प्रश्न है, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार को परिभाषित करें। तो सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार क्या है? दूसरा प्रश्न है, क्या आप चुनाव में वोट डाल सकते हैं, यदि नहीं तो क्यों? तो देखिए बच्चों, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार को परिभाषित करें तो पहला प्रश्न है, इसका उत्तर हम देंगे, हमारे देश में वह व्यक्ति जिसकी आयु 18 वर्ष है या उससे अधिक है उसे वोट डालने का अधिकार है। वोट डालना एक राजनीतिक अधिकार है और वोट डालने का जो अधिकार है इसे सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार कहते हैं। दोबारा एक बार फिर मैं रिपीट कर देता हूँ, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार को परिभाषित करें। भारत में 18 वर्ष या उससे अधिक आयु का व्यक्ति, चाहे वो स्त्री हो पुरुष हो, किसी भी जाति धर्म का हो, उसे वोट डालने का अधिकार है और यह अधिकार पूरे भारत के लोगों को है। इसे सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार कहते हैं। सेकंड क्वेश्चन है, क्या आप चुनाव में वोट डाल सकते हैं, यदि नहीं तो क्यों? इसका आंसर हम देंगे, यदि यदि हमारी आयु, यदि हमारी उम्र 18 वर्ष या उससे अधिक है तो हम चुनाव में वोट डाल सकते हैं, यदि नहीं तो क्यों? अगर हमारी आयु 18 वर्ष से कम है तो हम चुनाव में वोट नहीं डाल सकते। तो प्यारे बच्चों, यह आपकी worksheet समाप्त होती है। धन्यवाद बच्चों।